आप लोग 18 फेब की वीडियो जरूर चेकआउट करना, मतलब कि संडे की वीडियो जरूर चेकआउट करना, और जो बाद में भी आ रहे हैं वो भी जो है पहले जाके 18 फेब की वीडियो को जरूर चेकआउट कर सकते हैं। आपके लिए एक बहुत स्पेशल वीडियो है, बहुत अच्छी वीडियो है। इंडिया में सबसे ज्यादा सेकंड हैंड iPhones परचेज किए जाते हैं एंड स्पेशली अगर मैं बात करूं 2022 ऑनवर्ड्स तो बहुत सारे लोग जो iphone हाईएस्ट लेवल पे अफोर्ड नहीं कर सकते, मतलब कि प्रो, प्रो मैक्स या फिर जो लेटेस्ट मॉडल्स होते हैं, तो वो सेकंड हैंड या फिर रिफर्बिश्ड iPhones परचेज करते हैं और इंडिया में उसकी मार्केट सच में बहुत बड़ी है। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि वो सेकंड हैंड iphone एक्चुअली में कितना अच्छा है आपके परचेज करने के लिए, उसके बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। और सेकंड हैंड iphone कैसे परचेज करें, परचेज करने से पहले ये सारे मेथड जरूर फॉलो कर लेना। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं फोन की फिजिकल कंडीशन के बारे में। आपके हाथ में जब भी फोन आए, अगर आप OLX से परचेज कर रहे हो या किसी दुकान पे जाके परचेज कर रहे हो, तो सबसे पहले आपको जो है फोन की फिजिकल कंडीशन देखनी है उस प्राइस के बारे में। आपको शॉपकीपर या फिर जो सेलर है OLX पे वो क्या बोल रहा है, पहले आपको वो अंडरस्टैंड करना बहुत ज्यादा जरूरी है। एग्जाम्पल ले लो, अगर डिस्प्ले पे स्क्रैचेस हैं तो वो चेक कर लो कितने स्क्रैचेस हैं, क्या वो उस प्राइस के हिसाब से सही है या फिर नहीं है। आप खुद कैसे पता लगा सकते हो, फोन की पूरी ओवरऑल कंडीशन देखो, कैमरा बिल्कुल सही पोजीशन पे है या फिर नहीं है, कभी कोई कैमरा रिप्लेस तो नहीं हुआ। बहुत बार ऐसा होता है कि अगर बैटरी चेंज हुई होती है तो फोन को ऐसे आप शेक करके ट्राई कर सकते हो। और इसका सबसे ज्यादा यूजफुल चीज क्या है कि अगर फोन की बैटरी रिप्लेस हुई होगी या फिर कोई भी पार्ट रिप्लेस हुआ होगा तो कभी-कभी जो है आपको कट-कट की आवाज आ सकती है, मतलब ये 90% केसेस में होता है। तो हमेशा जब भी कोई सेकंड हैंड फोन परचेज करो उसको ऐसे चेक करो, अगर फोन अंदर से बिल्कुल भी कोई मूवमेंट नहीं हो रही मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड डिस्प्ले अगर चेंज हुई होगी तो डिस्प्ले के गैप्स आपको कहीं ना कहीं देखने के लिए मिल जाएंगे। आप ऐसे प्रेस करोगे ना तो कहीं ना कहीं पता चल जाएगा कि हाँ डिस्प्ले कहीं ना कहीं चेंज हुई है। आप उसके बाद सेलर से भी पूछ सकते हो या फिर जो शॉपकीपर है उससे पूछ सकते हो। एंड कभी-कभी जो है वो ग्लू के निशान छोड़ देते हैं पेस्टिंग के टाइम पे, तो आप स्पीकर की तरफ या फिर साइड्स में जो है चेक कर सकते हो कि कोई ग्लू के निशान तो नहीं है। डिस्प्ले चेक करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ज्यादा केसेस में ऐसा होता है कि डिस्प्ले चेंज की जाती है, किसी का फोन टूट गया वापस दे दिया और डिस्प्ले चेंज करके जो है रिफर्बिश के नाम से सेल कर देते हैं। अब डिस्प्ले ओरिजिनल है या फिर नहीं है तो आपको एक तो जो है ट्रू टोन चेक करना है कि क्या डिस्प्ले का ट्रू टोन वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज, फेस आईडी चेक करनी है कि क्या अगर आपका iphone 10 एंड लेटर है तो क्या फेस आईडी वर्क कर रही है, प्रॉपरली वर्क कर रही है, अपनी लगा के चेक करो, बिकॉज जब आप पैसे दे रहे हो तो सारी चीजें चेक करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरी चीज, टच रिस्पॉन्स कैसा है। हो सकता है आपने किसी एप्लीकेशन पे क्लिक किया और वो 2-3 सेकंड बाद you know प्रॉपरली खुल नहीं रही या फिर 2-3 क्लिक करने तक नहीं खुल रही, तो टच रिस्पॉन्स देखो, उससे आपको पता चलेगा कि डिस्प्ले जेन्युइन है या फिर नहीं है। उसके बाद आते हैं फोन की ऑथेंटिसिटी पे। कोई बोल रहा है आपको इंडियन वेरिएंट है, कोई बोल रहा है जापानीज वेरिएंट है, कोई बोल रहा है बिल्कुल नया है, कोई बोल रहा है रिप्लेस्ड यूनिट है, लेकिन एक्चुअली में क्या है उसको आपको चेक करना है। आप जर्नल में जाओगे, अबाउट में जाओगे, सीरियल नंबर कॉपी करके apple की ऑफिशियल वेबसाइट मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आपको जो है उस पर जाना है।
और अपना सीरियल नंबर डाल के इस फोन की ऑथेंटिसिटी चेक करनी है। एग्जाम्पल ले लो, अगर ये मेरे हाथ में iphone 10 है तो वहां पे भी जो है सेम व्हाइट कलर का या जो भी सिल्वर कलर का आपको iphone 10 ही दिखना चाहिए। सीरियल नंबर मैच करो, जो आपका सेलर या शॉपकीपर डेट बता रहा है उसको मैच करो। ये दो तीन चीजों से आप जो है इजीली ऑथेंटिसिटी चेक कर सकते हो। और साथ ही साथ मॉडल नंबर में भी आप अपनी स्क्रीन पे आप देख सकते हो, अगर न्यू है तो ये मिलेगा, अगर रिफर्बिश्ड है तो ये आएगा मॉडल नंबर, मतलब इससे या तो स्टार्ट होगा, मतलब अगर एम आता है तो ब्रांड न्यू है, एफ आता है रिप्लेसमेंट यूनिट है, मतलब ऐसे बहुत सारे होते हैं, रिफर्बिश्ड यूनिट है, इसको आप चेक कर सकते हो। और जो लास्ट का नंबर होता है एच एन, उससे आप जो है कंट्री वाइज चेक कर सकते हो कि दुबई वेरिएंट है, जापानीज है, इंडियन है, कौन सा है। तो ये चेक करना भी जो है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और इसको जरूर चेक करो। उसके बाद आते हैं फोन के कैमरा पे। फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों कैमरा चेक करने बहुत जरूरी है कि कैमरा में कोई इशू तो नहीं आ रहा। मतलब अब देखो वो चीज आपके लिए ऑब्वियसली चेक करना थोड़ी सी डिफिकल्ट है, लेकिन बेसिकली क्या चेक करना है कि क्या कैमरा में कोई ब्लर इशू या कोई आपको you know sort of ऐसा पिक्चर क्लियर ना दिख रही हो, ये चीजें चेक करनी बहुत जरूरी है। ऑटो फोकस चेक करना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कोई भी सब्जेक्ट रख लो अपने आगे, किसी को खड़ा कर दो, उस पर्टिकुलर you know picture पे क्लिक करो, अगर वो फोकस हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। सेम चीज आपको जो है फ्रंट कैमरा में भी चेक करनी है। ये दो तीन चीजें चेक करना बहुत ज्यादा जरूरी है ताकि आप इजीली जो है सेकंड हैंड iphone परचेस कर पाओ। एंड उसके बाद एक जो नया स्कैम चालू हो गया है बैटरी का, बैटरी स्कैम सबसे ज्यादा है। सबको चाहिए होता है कि यार हंड्रेड परसेंट battery health हो, लेकिन हंड्रेड परसेंट battery health सिर्फ दो तरीकों से हो सकती है, या तो फोन नया हो और दूसरा बैटरी चेंज की गई हो, मतलब बैटरी रिप्लेस की गई हो। लेकिन अगर किसी थर्ड पार्टी लोकल से हुई है तो आपको मेक श्योर करना है कि वो चीज अच्छे से हुई हो, और वो आप मेक श्योर कैसे करोगे वो मैं आपको अब बताता हूं। सबसे पहली चीज, जब भी आपकी बैटरी रिप्लेस हुई हो तो नए सॉफ्टवेयर जो आपका लेटेस्ट सॉफ्टवेयर है उसमें आपको बहुत सारी चीजें पता चल जाती हैं। आपको सिंपली क्या करना है, आपको जाना है सेटिंग्स में, आपको जाना है अबाउट में, और अबाउट में आपको सबसे नीचे एक बैटरी का सेक्शन दिखेगा। तो यहां पे आपको क्या-क्या देखने के लिए मिलता है, मैन्युफैक्चर डेट, फर्स्ट यूज आपने कब किया था और साइकिल काउंट कितने हो गए हैं। आप साइकिल काउंट से अंदाजा लगा सकते हो कि battery health कितनी होनी चाहिए। वो apple की वेबसाइट पे प्रॉपरली गिवन है। तो ये चीज काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। लोग क्या करते हैं, जो आपकी battery health अगर मान लो 88% है किसी फोन की, वो उसको 99% कर देंगे सिर्फ एक सॉफ्टवेयर की मदद से। तो आप क्या कर सकते हो, आप इसको चेक कर सकते हो। कोई भी पेड प्रमोशन नहीं है, एक टूल है उसमें आपको अपने फोन को कनेक्ट करना है जिसका नाम है थ्री यू टूल, और ये थ्री यू टूल कनेक्ट करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि आपके iphone की ओरिजिनल battery health कितनी है। नहीं तो आप साइकिल काउंट से भी जो है क्रॉस चेक कर सकते हो। ये दोनों बेस्ट वेज है। और लास्ट चीज आती है स्पीकर्स या माइक्रोफोन। तो उसमें क्या होता है, आपने सारी चीजें चेक कर ली लेकिन स्पीकर माइक्रोफोन चेक नहीं किया। अब स्पीकर माइक्रोफोन में डस्ट चेक करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप क्या कर सकते हो, आप कोई भी गाना प्ले कर लो, क्या फुल ऑडियो पे मतलब अच्छे लेवल पे आपको ऑडियो सुनाई दे रही है, मतलब जितने उस फोन में है तो आपको वो चेक करना है। और दूसरी चीज, कॉल पे बात कर लो या वॉइस रिकॉर्डिंग कर लो, कुछ भी कर लो, माइक्रोफोन प्रॉपरली वर्क कर रहा है या फिर नहीं, पता चले घर फोन ले आए और हेलो हेलो कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, आवाज नहीं जा रही, तो ये एक प्रॉब्लम जो है usually second hand phone purchase करने में आ जाती है। इस चीज का आप लोगों को जो ध्यान रखना है। बस इतनी मेरी आज की वीडियो। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर लेना। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Take care, bye.